क्या चल रहा है भाईयो मैं हूँ आपका फेवरेट यूट्यूबर तो यार मैं अपडेट का स्नीक पिक वन आउट हो चुगा और यार काफी हाइप हो गई यार इसके चलते तो मैंने सुचा क्यों ना इस पिक वीडियो बना वालू तो आपको अगर नहीं पता है जो की होना चाहिए यार बेसिकली देखा जाये तो काफी ज़्यादा हाइप है यार सब इसके बाएत करे तो आपको तो भनत तो लगी गई होगी है ना तो मैंने सुचा चलो वीडियो बना आते और दिखते कि क्या आया है इस अपडेट में थोड़े और डिटेल देते आपको तो मैंने सोच है यार क्यों आपको थोड़ा और इंफोर्मेशन दे दे थोड़ा टीस करे यार और हाइप और भी ज़्यादा बढ़ा दे क्योंकि मैं तो यार फूल आन एकसाइटेड हुए यार में अपडेट के लिए देखने के लिए कि क्या आने वाला है और स्नीक पीक तो यार काफी ताबर तोड़ा और फेंटास्टिक लग रहा है यार तो चलिए देखते हैं बीना किसी देरी के तो यहाँ पे हम चलते हैं फॉर्यूम्स में और देखते हैं स्नीक पीक हैश्टाग नमबर वन तो यहाँ पे May Sneak Peek Hashtag 1 है तो यहाँ पर कन्फर्म करता है कि अपडेट में में ही आएगा में भी 29 में या फिर 26 में के अराउंड अपडेट आना चीए देड़ से दो हफते लगी जाएंगे स्नीक Peek 1 से ऐसा ही होते आया है तर यह भी कोई अलग नहीं होगा तो यहाँ पर एक CM Fragment हमें बोलता है Greetings Agents, this is CM Fragment of Marvel Future Fight We have spotted two fast moving objects approaching from outer space and started an investigation तो यह पहली हमें outer space बोलके cosmic entities बता देते हैं तो no doubt about it, let's find out more about the new space discoveries together तो यहाँ पर स्नीक Peek काफी amazing लग रहा है एक hammer है उड़ते वे आरे golden रग का और उसके round chain है पूरे और भी और stuff से यार तो यहाँ पर जो हमें golden hammer दिख रहा है उड़ते वे तो no doubt about it यह beta ray bill का hammer है as guardian है beta ray bill by origin उसके round अगर हम वो chain देख रहे हैं ते यार chain से तो यार पहले एक ही character हमारे दिमाग में आता है ghost rider तो हो सकता है यह cosmic ghost rider हो हो नहीं सकता है यह वही है यार no doubt about it लेकिन basically यह uniform होना चाहिए पनिशर का लेकिन net marble को हम जानते यार ghost rider को भी दे सकते और मैं चाहता हूं कि यह uniform ghost rider को मिले क्योंकि यार पनिशर काम कर जाता है यार लेकिन ghost rider तो लेकिन बिल्कुल बकवास यार इस game में अभी उसे काफी जादा ज़रुरत है इस uniform की चलिया देखते क्या होता है उसके आगे अगर हम चलते तो यहाँ पर हमें बोला जा रहा है that weapon and the long chain look quite familiar any guesses based on this evidence new missions await in the may update new missions await in the may update तो guys यह थो थोड़ा rhyming भी होगे और यार मैं तो काफी यह statement यार हमिट देव बताता है कि यार कुछ नया interesting game mode आने वाले इस game में यार मुझे तो लग रहा है यार epic quest हो सकता है लेकिन मैं यार गधा हूँ मैं तो हमेशा ही पहले कुछ भी update मैं mission बोलते हैं मैं पहली उचल के बोलता हूँ कि यार epic quest ही होगा maybe हो maybe नहीं हो लेकिन यार epic quest होगा तो मजा जाएगा नया तरीके resources farm कर पाएंगे एक character में 6600 crystal पे मिलेगा प्लस एक native tier 2 character unlockable होगा epic quest है तो epic quest यार काफी ज़्यादा hype लाती है गेम में और काफी ज़्यादा resource लाते हमारे लिए इस game में तर मुझे तो मन कर रहा है कि या epic quest ही हो लेकिन क्या पता और जैसी कि हैर update की बात करें तो मुझे most probably लगता है यह guardians of the galaxy hashtag one 2020 में जो नया comics आया है उसके base पर update है तक अगर उस update की हम बात करें तो उसमें काफी सारे characters थे जो की game में अभी है और काफी सारे ऐसे भी character थे जो इस game में नहीं है जो थे उनकी बात करें तो इसमें hella को एक uniform मिल सकता है lady ship को uniform मिल सकता है silver surfer को एक villain वाले uniform मिल सकता है जो उसे तो या ओपी बना देता है जिससे वो इतना powerful हो गया था कि यार गैलेक्टरस कोई आधा काट दिया था उसने तो यार काफी मज़ेदार होगा कि क्या होने वाला इस update में काफी ज़्यादा हाइप बढ़ गई है लेकिन अगर guys यह update as guardian related होगा तो इस game में काफी as guardians है जिन रीवक चाहिए तो वह होंगे फैंड्रेल होगन गॉर्गन कितने सारे बकवास as guardian characters इस game में भरे पड़े यार जिन रीवक की काफी ज़्यादा सक्ट जोरत है वैलकरी को एक uniform मिल सकती है यार काफी मज़ा जागा है अगर वैलकरी को एक uniform मिल जाए जिस्ते उसके passive या तो और improve हो जाए टीर 2 passive या फिर वो खुद एक stand alone amazing character बन जाए तो यार ये काफी मज़दार होगा और फिर यार एक speculation है कि Star Lord Groot Nova को भी uniform मिल सकते है नोवा यहां पर अचानक से कैसे आता है क्योंकि यहां नीचे में corner में अगर आप देखेंगे तो एक head दिख रहा है छोटा सा मुझे तो लग रहा है यह एक planet है लेकिन हो सकता है head ही हो character का तो वो Nova Alexander के इस uniform से काफी जादा match करता है मैंने pick उपर दिखा दिया है तो Nova Richard Rider को भ और साथ ही साथ Thanos को भी एक uniform मिल सकता है यार Thanos भी इस comic में included है main villain तो Thanos ही है यार हर जगे तो हो सकता है उसे भी एक uniform मिल जाए तो काफी जादा आफद हो जाएगा यार और अगर इसी update के साथ Odin को भी उसका rework मिल जाता तो यार काफी लोग काफी controversial हो जाएगा लोग बोलने लगेंगे कि यार पोल पहले से fix था कि Odin जीता और Odin पर update आगी जबकि उन्होंने खुदी कहा था कि 4 महीने लगते कम से कम एक update को prepare करने में लेकिन अगर ऐसा हो भी ज एक ट्विटर पर उन्होंने क्या पूस्ट किया है तो फिर अब अगर हम आते हैं ट्विटर में तो यहां पर कहते हैं कि a galactic tale of vengeance and heralding adventure awaits in the version 610 update do you feel worthy to pick up the challenge तो यहां पर vengeance word हमें पहले ही बता देते हैं कॉजमी गोस्ट राइडर और heralding adventure बेटा रे बिल और फिर feel worthy to pick up the challenge तो यहां डेफिनेटली स्टॉम ब्रेकर या फिर म्योलनिर की ही बात हो रही होगी क्योंकि वही दो ऐसे चीज है जो किया कोई वर्दी ही उठा सक पता है उन्हें तो यह था इस निक पिक के लिए काफी ज़्यादा मजा गया और काफी ज़्यादा हाइप और excitement बढ़ गई है तो यहार अगर अगर आपने इस चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो यहार सब्सक्राइब कर दे आपको और कोई डाउट है तो मुझ झाल